किसे गिफ्ट किया है किसे डोनर से इमाँ क्लियर ? तो in short हम यह कह सकते हैं अगर डोनर वे डोनर गिफ्ट होल ऑफिस प्रोपर्टी अपने पूरे प्रोपर्टी को गिफ्ट करता है इसको डोनी को तो डोनी उस सिनारियो में युनिवर्सल डोनी कह लाईगा या क्योंकि along with accepting the title of properties, he have to accept the debts या liabilities attached with property. तो यह है universal Dhoni का concept given under Mohammedan law. मुस्लिंग law में, Mohammedan law में जो भी provisions है gift के Transfer of property act में chapter 7 के तहर्ट जो provisions है gift के वो affect नहीं करेंगे Mohammedan law में जो provisions है gift के उसको. ठीक है? आज के इस वीडियो में हम section 128 and 129 इन दोनों ही section को discuss करेंगी. जैसा कि आपको पता है कि हम chapter 7 of transfer of property act 1882 को अभी continue कर रहे हैं और इसके तहत हमने section 122, 123, 124, 125, 126, 127 तक cover कर लिया है with proper notes and examples. तो आज इस वीडियो में हम chapter 7 के बच्चे हुए जो दो sections है, section 128 and 129 इन दोनों ही sections को cover करेंगी. आए शुरू करते हैं. section 128 यूणिवर्सल डोनी को define करता है. कौन होता है यूणिवर्सल डोनी देखो जब डोनर अपने पूरे प्रोपरिटी को ट्रांसफर करता है गिफ्ट के माथ्यम से इसको डोनी को तब क्या होगा? जब डोनर अपने पूरे प्रोपरिटी को ऐसे गिफ्ट ट्रांसफर करता है किसको डोनी को तो जितना प्रोपरिटी वो ऐसे गिफ्ट ट्रांसफर करेगा डोनी को डोनी इस पर्सनली लाइबल होगा तो जो भी प्रोपरिटी गिफ्ट किया गा है डोनर के द्वारा किसको डोनी को डोनी अगर उस गिफ्ट ट्रांसफर को एक्सेप्ट करता है तो पर्सनली लाइबल होगा डिफ्ट के पेमिंट के लिए क्लियर देखो आगी टागर है क्याता है subject to the provisions of section 127 section 127 के provisions के according अच्छा section 127 किसे define करता है onerous gift को define करता है और onerous gift का है उससे हमने एकदम detailed way में एकदम simple manner में with proper notes and examples इन दो वीडियो में cover किया है तो आप इन दोनों वीडियो को देख सकते हो अच्छा onerous gift को पढ़ते समय हमने यह जाना था कि onerous gift section 127 किता है तीन पैराज में divide है पैरावन कहता है gift in form of single transfer दूसरा gift in form of two separate and independent transfers और तीसरा पैरा onerous gift made to disqualified position ठीक है और इसमें हमने जाना था कि अगर डोनर अपने किसे property को which consists of one or more things ठीक है डोनर अपने किसे property को जो दो या दो से अधिक चीजों को hold करता है कंसिस्ट करता है और अगर उस property को डोनर ट्रांसफर करता है single transfer के माध्यम से इसको डोनी को तो अगर डोनी उस gift को which consists of many things accept करता है तो completely accept करना होगा यानि अगर किसी things में अगर किसी property में किसी प्रकार का charge है तो उसे भी accept करना होगा तो उसे completely accept करना है नहीं तो completely deny कर देना है इन सभी तीनों पैराज को हमने onerous gift को define करते हुए अच्छे से समझाए और दूसरा क्या था gift in form of two or more separate and independent transfers और तीसरा onerous gift made to disqualified person अगर onerous gift है और किसी disqualified person को transfer किया जा रहा है हम जानते हैं जो competency to contract होता है वो applicable होता है के बल डोनर के ऊपर not on dony तो अगर onerous gift है disqualified person को transfer किया जा रहा है he is not libel वो libel नहीं है to make the payments of charges to make the payments of encumbrances ठीक है क्योंकि onerous gift का मतलब ही है a gift which contains charges तो यह कह रहा है subject to the provisions of section 127 यानि section 127 के provisions को consider करते हुए in case donor is making gift of whole of his property donor अपने पूरे property को as a gift transfer करता है किसको डोनी को तो डोनी personally libel होगा for all the debts उन सभी debts के लिए जो कि क्या है attached है उस property से जिसे वो as a gift accept किया है किससे donor से हमें clear तो in short हम यह कह सकते हैं अगर donor where donor gifts whole of his property अपने पूरे property को gift करता है इसको डोनी को तो डोनी उस सिनारियो में universal donor कहलाएगा क्यों क्योंकि along with accepting the title of properties he have to accept the debts या liabilities attached with property clear है तो यह है universal donor का concept I hope universal donor क्या है आपको simple way में समझ में आ रिया होगा right आप देखो section 129 कहता है saving of donations mortis causa and mohammedan law section 129 यह कहता है कि the provisions of this chapter does not affect this chapter 7 जो gift को define करता है और उसके provisions को hold करता है इस chapter के जो provisions है वो affect नहीं करेंगे इसको gift of movable property made in contemplation of death अगर donor अपने death को जान रहा है after finding the possibility of his death donor अगर किसे immovable property को transfer कर रहा है तो इस chapter के जो provisions है वो उस transfer पे applicable नहीं होंगे जा उस transfer को affect नहीं करेंगे ठीक है तो क्या कह रहा है कह रहा है the provisions of this chapter does not affect gift of movable property made in contemplation of death दूसरा कह रहा है the provisions of gift given under mohammedan law muslim law में mohammedan law में जो भी provisions है gift के transfer of property act में chapter 7 के तहर्र जो provisions है gift के वो affect नहीं करेंगे mohammedan law में जो provisions है gift के उसको ठीक है the provisions of gift given under mohammedan law is also not affected वो affect नहीं होगा transfer of property act के chapter 7 ने जो भी gift और उसके provisions दिये गया है उनसे क्योंकि हम जानते हैं कि जो object and scope of transfer of property act है वो क्या है limited है और इसे हमने अपने second class में discuss किया था तो क्योंकि object and scope of transfer of property act is limited इसलिए अगर को special laws हैं जिनमें किसी property को कैसे transfer करना है वो सभी चीजें mention हैं तो transfer of property act 1882 के जो provisions है वो उस पर prevail नहीं करेंगे ठीक है इन शोर्ट हम यह कह सकते हैं कि section 129 यह कहता है कि इस chapter के जो provisions है वो उन सभी transfer को affect नहीं करेंगे विच इस बेस्ट ओन what mortis cossum यानि in contemplation of death और दूसरा मुहमधिन law तो यह था section 128 और section 129 आई हो इस छोटे से lecture में section 128 और 129 आपको असानी से समझ में आ जाओ तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके अपना support दरूर दें thank you have a nice day